Bhaiyaji Gadi.
दोस्तों, इस गाड़ी को अंडर एस्टिमेट करने की गलती बहुत लोगों ने करी, लेकिन जब इस गाड़ी की सेफ्टी रेटिंग एनकैप में टेस्ट होने के बाद आई कि फाइव स्टार गाड़ी ने एडल्ट और चाइल्ड दोनों की सेफ्टी में सिक्योर की है, लोगों के मुंह खुले रह गए। ये आपके सामने खड़ी है फॉक्सवैगन की taigun और ये है इसका बेस वेरिएंट जिसकी कीमत है ग्यारह लाख साठ हज़ार रुपये। ये गाड़ी ग्यारह लाख साठ हज़ार रुपये के हिसाब से कितनी वर्थ है और आपको क्या कुछ ऑफर करती है, आपको इस वीडियो में बताऊंगा। बेस वेरिएंट सबसे ज़्यादा डिमांड में रहता है, लेकिन लोग पीछे इस वजह से हट जाते हैं क्योंकि गाड़ी बिल्कुल खाली मिलती है, फीचर्स नहीं है। लेकिन यहाँ पर आपके साथ फॉक्सवैगन में ऐसा नहीं है, यहाँ पर फीचर्स भी हैं, सेफ्टी भी है, क्लास भी है और प्रीमियमनेस भी है। आप अगर गाड़ी के फ्रंट लुक से ही शुरू करेंगे तो सबसे पहले आपको थ्री डी स्टाइल में फॉक्सवैगन का लोगो जो है वो देखने के लिए मिलेगा। प्रॉपर आपको ऊपर पियानो फिनिश के साथ ग्रिल, नीचे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको पियानो फिनिश मिलेगा, यहाँ पर भी क्रोम्स हैं लेकिन सिर्फ फॉग लैंप नहीं है, और नीचे सिल्वर कलर की स्केट प्लेट। हेडलैम्प की बात करूंगा तो लो बीम हाई बीम दोनों के लिए आपके पास रिफ्लेक्टर बेस हाइलोजन हेडलैम्प्स हैं। यहाँ पर आपको डीआरएल्स दी जाती हैं, ये आपके पास टर्न इंडिकेटर है। गाड़ी की अगर आप करेक्टर लाइंस देखेंगे ना तो बहुत ही बोल्ड, बहुत ही अपीलिंग है। आप हुड के ऊपर ही देख लीजिए, ये जो आपको क्रीजेस देखने के लिए मिलती हैं, सामने आप देखिए बिल्कुल टिप है, फ्लैट बॉटम आपको दिया गया है, अलग ही लेवल की क्लास और इस गाड़ी का जो प्रेजेंस है ना वो आपको दिखता है। साइड में अगर आप आएंगे तो 16 इंचेस के आपके पास व्हील है, नॉर्मल स्टील व्हील आपको दिए जाते हैं। यहाँ पर आपको आगे डिस्क, पीछे नॉर्मल ड्रम ब्रेक्स जो है वो मिलेंगी। प्रॉपर एक कॉम्पैक्ट एसयूवी वाला आपको फील भी आएगा। यहाँ पर आप देखेंगे तो क्लाइडिंग्स आपको दी गई हैं। पीछे अगर आप डोर के ऊपर भी देखेंगे तो वहाँ पर भी प्रॉपर क्लाइडिंग्स हैं, ORVMs आपको दिए गए हैं। यहाँ पर आपको ORVM के ऊपर ही टर्न इंडिकेटर देखने के लिए मिलते हैं। बेस वेरिएंट में ही इसके आपको प्रॉपर रूफ रेल्स मिलती हैं। हालांकि ये ब्लैक है, ऊपर के वेरिएंट्स में आपको सिल्वर दी जाती है, लेकिन एटलीस्ट दी गई हैं और डेफिनेटली वो इस गाड़ी की प्रेजेंस को और बोल्ड और अपीलिंग बना रहा है। यहाँ पर अगर आप ए पिलर देखेंगे तो वो बॉडी कलर है, बी पिलर के ऊपर आप आएंगे ब्लैकड आउट है। यहाँ पर डिटेलिंग देख रहे हैं, फॉक्सवैगन यहाँ पर आपको प्रॉपर मेंशन हुआ हुआ दिख जाएगा। गाड़ी बहुत ही सॉलिड फील होती है, मतलब जो इस गाड़ी का स्टांस है ना वो देखने में भी लगता है कि यार वाकई ही गाड़ी का स्टांस जो है वो एक अलग लेवल पर है। यहाँ पर आप इसकी शोल्डर लाइन के ऊपर फिनिशिंग देखिए, मतलब कितना प्यारा, कोई फालतू पैनल गैप नहीं है, हर चीज़ एकदम फिट एंड फिनिश के मामले में आपको टॉप क्लास। पेंट की क्वालिटी भी आपको फील होती है। आप एक बार इसका पेंट देखिए, एब्जॉर्व करिए और उसके बाद आप हुंडई का देखिए तो आपको पता लगेगा कि यार क्या डिफरेंस जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ इस गाड़ी के व्हील बेस की तो इसमें आपको मिलता है छब्बीस सौ इक्यावन एम एम का। यहाँ की आपको क्रेटा में छब्बीस सौ, छब्बीस सौ दस एम एम इसके आसपास का व्हील बेस, बट ये सेगमेंट का लीडिंग व्हील बेस जो है वो आपको इस गाड़ी में मिलता है। तो कैबिन स्पेस अल्टीमेट है जी, बढ़िया मिलता है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप आइए एक बार ज़रा गाड़ी की रियर प्रोफाइल में। यहाँ पर आप आएंगे तो स्पॉइलर है, यहाँ पर आपको स्टॉप लैम्प मिलेगा, एलईडी बेस है, नॉर्मल एंटीना जो है वो आपको यहाँ पर दिया जाता है। पीछे आपको इस बेस वेरिएंट में कोई डीफॉगर, वाइपर या वॉशर जो है वो नहीं दिया जाता।
यहाँ पर आपके पास है turn indicator, squared off shape में आपके पास थोड़े से यहाँ पर टेल लैंप्स रहेंगे। ये यहाँ पर प्रॉपर कनेक्टिंग इस तरीके से दिया गया है। ये सेगमेंट में taigun ने ही शुरुआत करी थी, बाद में जब वेन्यू का फेसलिफ्ट आया उसमें भी मिल गए। यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर, लेकिन टॉप मॉडल में तो यहाँ पर प्रॉपर लाइट्स हैं, लेकिन इसमें आपको रिफ्लेक्टर मिलेंगे। फॉक्सवैगन का लोगो है, taigun की ब्रांडिंग है यहाँ पर। इधर आपको टीएसआई जो है वो देखने के लिए मिलेगा। पीछे आप देखेंगे तो बम्पर के ऊपर यहाँ प्रॉपर क्रोम की स्ट्रिप, तीन आपके पास रेयर में पार्किंग सेंसर्स हैं, उधर भी आपको क्रोम की टिप देखने के लिए मिलेगी, ये स्किड प्लेट है, इधर भी आपके पास रिफ्लेक्टर्स जो हैं वो आपके पास रहने वाले हैं। उसके बाद अगर मैं बूट की बात करूं तो यहाँ से इसे करते हैं अनलॉक। अब आप देखिए बूट स्पेस काफ़ी हद तक आपको प्रैक्टिकल ही मिलेगा। तीन सौ पचासी लीटर का है अगर मैं नंबर की बात करूं, पार्सल ट्रे नहीं आती, लेकिन इस साइड आपके पास हुक है और इधर भी आपके पास हुक है। दोनों पे मेंशन है कि आप तीन तीन केजी तक का वेट जो है वो आप डाल सकते हैं। यहाँ पर आपके पास सेफ्टी ट्राइंगल जो है वो आपको मिलेगा, फर्स्ट एड किट। यहाँ पर आपको बेस वेरिएंट में ही लगेज लोडिंग लैंप जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। स्पेयर व्हील डेफिनेटली आपको इसके नीचे मिलेगा, टूल किट, स्पेयर किट यहाँ पर ही आपको देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर साइज रहेगा एक साइज छोटा, यानी पंद्रह इंच का स्पेयर व्हील जो है वो आपके पास रहेगा। यहाँ पर आप देखिए एक दो तीन रेयर वाली सीट के लिए तीनों हेडरेस्ट हैं आपके पास, तीनों एडजस्टेबल हैं और थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट भी तीनों ही पैसेंजर के लिए आपको मिल जाती है। उसके बाद अगर आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर इसके टेल गेट जो है वो प्रॉपर हार्ड प्लास्टिक से ही कवर्ड किया गया है। यहाँ आपके पास इस तरीके से आपको एक हैंग आउट दिया गया है ताकि आप इजीली इसके टेल गेट को आप क्लोज कर पाएँ। फिर बात आती है गाड़ी के अंदर कैबिन की। कैबिन की भी बात करेंगे, पहले मैं आपको चाबी दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देखिए चाबी ये है गाड़ी की, आपको पीछे मिलेगा फॉक्सवैगन का लोगो और इधर आपके पास तीन कंट्रोल्स हैं। आप गाड़ी को लॉक कर सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं और अगर आप इसे होल्ड करते हैं तो बूट जो है वो आपकी अनलॉक हो जाएगी। पॉपअप नहीं होती है लेकिन अनलॉक हो जाती है और इस तरीके से फ्लिप की जो है वो आपके पास रहने वाली है। अब आप आइए जरा कैबिन में। कैबिन में भी मैं आपको दिखाऊंगा कि बेस वेरिएंट से ही ये गाड़ी आपको क्या features ऑफर करती है। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आप देखिए, बेस वेरिएंट में ही आपको height adjustment का जो ऑप्शन है वो driver seat के लिए मिल जाता है। बेस वेरिएंट में ही आर्मरेस्ट जो है वो भी आपको मिल जाएगा। बेस वेरिएंट में ही आपको इसके touchscreen जो है वो भी देखने के लिए मिलेगी और ORVM के यहाँ पर इलेक्ट्रिकली कंट्रोल्स हैं, चारों पावर विंडोज। और ये जो आप देख रहे हैं ये सॉफ्ट टच है, फैब्रिक का यूज़ किया गया है लेकिन ओवरऑल काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पर आपको फिनिशिंग जो है वो देखने के लिए मिलती है। स्पीकर की प्लेसमेंट यहाँ दी गई है, आपके पास बड़े साइज का एक बॉटल होल्डर है। अच्छा, आपके पास स्पेस यहाँ पर भी है। यहाँ आपके पास अंदर जो है वो प्रॉपर अम्ब्रेला होल्डर देखने के लिए मिलेगा। इधर आपके पास ग्रैब हैंडल है, गाड़ी को मैनुअली लॉक या अनलॉक करने के लिए कंट्रोल्स जो है वो आपको दिए गए हैं। एक बार चाबी को जरा यहाँ पर इंसर्ट करते हैं और अब आप आइए जरा कैबिन में। यहाँ कैबिन में ये गाड़ी आपको क्या कुछ ऑफर करती है वो मैं आपको यहाँ से बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो देखिए, आपके पास touchscreen infotainment system है। साइज छोटा है लेकिन काम आपके प्रॉपर करेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपको बाहर से कुछ नहीं करवाना, आप फालतू पैसा नहीं लगाना चाहते, तो ये एक ऐसा बेस वेरिएंट है, कुछ भी आप नहीं कराओगे ना तो आपकी ज़रूरत का सब कुछ है इसमें। एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो ये सिस्टम सपोर्ट करता है। यहाँ पर आपको यूएसबी पोर्ट उसके लिए दिया गया है।
उसके बाद अगर आप फोन आपने यहाँ पर अपना ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है आप कर सकते हैं, आपको रेडियो सुनना है कर सकते हैं। साउंड की क्वालिटी डिसेंट है, काम चलाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। ब्राइटनेस वगैरह का लेवल आप एडजस्ट कर सकते हैं। कुछ मैनुअल सेटिंग्स जो हैं वो भी आप यहाँ पर अपने हिसाब से कर सकते हैं। आपको लैंग्वेज कौन सी रखनी है, डेट टाइम वगैरह बेसिक चीज़ें आपके पास हैं। यहाँ पर आपके पास ऊपर डेट और इधर आपको टाइम जो है वो भी विजिबल रहेगा। फिर आप आइए जरा steering wheel पर। steering wheel देखिए लेदर रैप नहीं है, लेकिन थ्री स्पोक steering wheel है। कंट्रोल्स आपको steering wheel के ऊपर मिल जाते हैं, फ्लैट बॉटम दिया गया है। ये कंट्रोल्स आपके इसी infotainment system के हैं। यहाँ पर आप वॉल्यूम कम ज़्यादा आपको करना है, ट्रैक आगे पीछे करना है, म्यूट करना है, वो सब चीज़ें हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये इस क्लस्टर से रिलेटेड है। तो एक बार थोड़ा सा इग्निशन इस गाड़ी का ऑन करते हैं और अब आप देखिए यहाँ पर आपको एनालॉग बेस्ड टैकोमीटर, इधर कूलेंट टेम्परेचर, इधर स्पीडोमीटर, फ्यूल की गेज, बीच में एमआईडी है। इस एमआईडी का एडजस्टमेंट यहाँ पर है। आपको गाड़ी रेंज अभी कितना और दे देगी वो आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आपको विजिबल हो जाएगा। उसके बाद आप देखिए अभी आपको प्रेजेंट टाइम में गाड़ी क्या फ्यूल इकोनॉमी दे रही है वो आपको विजिबल होगा। डिजिटल स्पीड आपके पास आएगी, आपने कितना डिस्टेंस अभी करा है, ट्रैवल आपका टाइम कितना रहा, वो सब चीजें, टेम्परेचर, टोटल आपके किलोमीटर, ट्रिप, ट्रिप को आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ट्रिप आपको जीरो वगैरह जो भी करनी है, और इधर से आपका अपना टाइम और आपका जो सर्विस का इंटरवल है आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। इधर हेडलैम्प के कंट्रोल्स हैं, ऑटो हेडलैम्प नहीं मिलता आपको। इधर वाइपर के कंट्रोल्स हैं और रेन सेंसिंग वाइपर भी इस वेरिएंट में नहीं दिया जाता। स्टीयरिंग के एडजस्टमेंट की बात करते हैं, देखिए tilt adjustment है आपके पास और telescopic भी adjustment है। अब आप मुझे बताइए कौन सा बेस वेरिएंट आपके पास ऐसा है जिन गाड़ियों से ये कॉम्पिटिट करती है, जहां पर आपको tilt telescopic adjustment मिल रहा है, touchscreen मिल रहा है और इतना आपको प्रीमियम कैबिन मिल रहा है और इतनी सेफर गाड़ी आपको मिल रही है। मुश्किल पड़ जाएगा आपके लिए थोड़ा सा देखना, लेकिन लोग पीछे इस वजह से हटते हैं यार, सर्विस ये ज्यादा सर्विस है, कब सर्विस है, उन सब चीजों को लेकर कि कॉस्टली सर्विस है। लेकिन अब आपके पास बहुत सारी फैसिलिटीज हैं। चार साल एक लाख किलोमीटर तक की कंपनी आपको वारंटी देती है, चार साल फ्री सर्विस भी देती है, तो सब चीजें हैं। उसके बाद आप डैशबोर्ड देखिए, मतलब टेक्सचर बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा प्लास्टिक क्वालिटी भी फील होती है। फिट एंड फिनिश तो भाई अल्टीमेट है, मतलब फिट एंड फिनिश से तो आपको कोई शिकायत होगी ही नहीं। थोड़ा सा टेक्सचर यहाँ पर आपको मिलेगा, ग्लो बॉक्स का साइज भी एक डिसेंट साइज है, कोई दिक्कत उससे रिलेटेड भी नहीं है। यहाँ पर आपके पास कंट्रोल है एसी से रिलेटेड। एसी के कंट्रोल्स आपको ये फील होंगे, मतलब कि थोड़े छोटे नॉब्स हैं, लेकिन जब आप इसे यूज करते हैं ना तो इसकी क्वालिटी का पता चलता है भाई, बढ़िया। यहाँ पर आपको हैजार्ड लैंप का स्विच मिल जाएगा। इधर आप देखेंगे तो ट्रैक्शन अगर आपने ऑफ करना है उसका बटन आपको दिया गया है। आइडल स्टार्ट स्टॉप अगर आपको एक्टिवेट या डीएक्टिवेट करना है वो आप कर सकते हैं। बढ़िया स्पेस आपके पास यहाँ पर है, कोई यूएसबी पोर्ट या फिर सी टाइप चार्जिंग पोर्ट नहीं दिया जाता इस बेस वेरिएंट में पर्टिकुलरली। ये आपके पास एक ही रहेगा ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन, बढ़िया रिस्पॉन्स करेगा। इंजन की भी अभी मैं आपको बात बताता हूँ, ये एक लीटर वाला इंजन है।
यहाँ पर आपके पास थोड़ा सा कभी होल है, दो आपके पास cup holder, parking brake, proper fabric की सीट्स आपके पास रहने वाली है, आर्मरेस्ट आपके पास रहेगा, ये सॉफ्ट टच के साथ है। और इसको आप चाहें तो एक्सटेंड यानी इसे स्लाइड करके आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत आगे भी एडजस्ट कर सकते हैं और इसके बीच में भी आपको एक अच्छा स्टोरेज जो है वो मिल जाता है। रूफ टॉप के ऊपर ग्रैब हैंडल है, इस तरीके से फोल्डेबल ड्राइवर साइड में भी मिलेगा। वैनिटी मिरर आपको यहाँ पर दिया गया है, कैबिन लाइट एलईडी बेस आपको इसके बेस वेरिएंट में ही मिल जाती है, मैनुअल एडजस्टेबल IRVM है और यहाँ पर ड्राइवर साइड में आपको मिलता है केवल टिकट होल्डर। अब जरा एक बार इस सीट को एडजस्ट करा मैंने अपने हिसाब से, अब आप गाड़ी से विजिबिलिटी देखो, है ना कमाल की विजिबिलिटी। मतलब अगर आपको जिनको लगता है ना यार मुझे हुड नहीं दिख रहा, तो आपको यहाँ पर प्रॉपर बॉनेट भी दिखेगा। हर चीज में गाड़ी बिल्कुल परफेक्ट है। इसका ए पिलर कहीं से आपकी विजिबिलिटी को डिस्टर्ब नहीं करता, ORVM से रिलेटेड आपको कोई दिक्कत नहीं, वहां पर भी अच्छी विजिबिलिटी आपको मिलती है। स्टीयरिंग पकड़ने में भी आपको मतलब थोड़ा क्लास जो है ना वो गाड़ी की बोलती है यार कि आपने पैसा लगाया है, लो मैंने ये चीज आपको दी है, तो वो चीज आपको इस गाड़ी से डेफिनेटली फील होती है। फिर आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हेडलैम्प के कंट्रोल है और इधर आप देख सकते हैं प्रॉपर आपको सेटअप दिया गया है, हेडलाइट लेवलर है। नीचे अगर आप देखेंगे तो डेड पैडल, प्रॉपर स्पेस आपको यहाँ पर भी मिलेगा, उससे रिलेटेड भी आपको कोई शिकायत डेफिनेटली नहीं होती है। एक बार जरा इग्निशन इसका बंद करते हैं और अब मैं आपको लेकर चलता हूँ एक बार इस गाड़ी की सेकंड रो में। यहाँ से आप देखिए, ये है इस गाड़ी की सेकंड रो। सेकंड रो में सबसे बढ़िया चीज़ आपको एसी वेंट्स देखिए वो आपको देखने के लिए मिल जाते हैं, उससे रिलेटेड कोई दिक्कत नहीं। डोर पैड की अगर मैं बात करूंगा तो पीछे भी आपको प्रॉपर सॉफ्ट टच जो है वो देखने के लिए मिलेगा। पावर विंडो का कंट्रोल, बढ़िया ग्रैब हैंडल, स्पीकर की प्लेसमेंट, बॉटल होल्डर, अच्छे साइज का आपके पास मैप पॉकेट। अब आप आइए कैबिन में, यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे ना, ये देखिए बढ़िया सफिशिएंट अमाउंट के आपके पास नी रूम है, बढ़िया आपके पास लेग रूम है, ज़बरदस्त अंडर थाई सपोर्ट आपके पास यहाँ पर है, उससे रिलेटेड आपको कोई दिक्कत डेफिनेटली नहीं होगी। और ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी बताई थी, यहाँ पर देखिए तीनों आपके पास हेडरेस्ट जो है वो एडजस्टेबल है, थ्री पॉइंटेड सीट बेल्ट के साथ। कैबिन लाइट आपको पीछे भी मिलेगी, रीडिंग लाइट यानी, और ये जो रीडिंग लाइट है ये आपकी रहने वाली है प्रॉपर एलईडी बेस। इधर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ग्रैब हैंडल जो है आपको कोट हुक के साथ जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करते हैं जरा एक बार गाड़ी के इंजन की कि इंजन के मामले में आपको गाड़ी क्या कुछ ऑफर कर देती है। यहाँ से जरा इसका खोल लेते हैं हुड, अब आपको इसका इंजन दिखाता हूँ। तो ये है Volkswagen Taigun का इंजन बे। यहाँ से आप देख सकते हैं ये है इसका वन लीटर का थ्री सिलेंडर यूनिट है, TSI engine, बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप ये सोचते हैं कि एक लीटर का इंजन छोटा है इतनी बड़ी गाड़ी के लिए, तो ऐसा आपको बिल्कुल फील नहीं होता, क्योंकि ये जनरेट करता है 115 PS की पावर और 178 न्यूटन मीटर का टॉर्क। सामने फायरवॉल के ऊपर आपको कवरिंग प्रॉपर दिखाई देगी, नीचे अंडर बॉडी में फिलहाल आपको कवरिंग नहीं दिए गए, लेकिन कोई मेटल पार्ट यहाँ पर आपके लिए फालतू का एक्सपोज नहीं रखा गया है। हर चीज नीटली कवरिंग आपको मिलेगी। ऊपर भी अगर आप देखेंगे तो इस हुड में अच्छा खासा वेट जो है वो भी डेफिनेटली फील आपको हो जाता है। यहाँ से करते हैं इसको क्लोज। अब आप यहाँ से देखिए जरा गाड़ी की प्रोफाइल। एक्चुअली क्या है ना कि इस गाड़ी की जो प्रोफाइल है वो बहुत ही अलग है।
जिस प्लेटफॉर्म पर गाड़ी को बनाया जाता है उसके बाद इस गाड़ी का जो डिज़ाइन है वो भी इस गाड़ी की स्ट्रेंथ को बहुत इनहेंस करता है। प्रॉपर लेज़र वेल्डिंग है, कहीं पर आपको ऐसी यहाँ पर स्ट्रिप्स जो है वो ऊपर छत के ऊपर जैसे दिखती है ना, वो चीज़ यहाँ पर आपको नहीं दी जाती। अच्छी डिटेलिंग आपको हर जगह दिखेगी, चाहे आप यहाँ पर हुड की बात करिए, चाहे आप यहाँ पर इसके लोगों की बात कर लीजिए, क्रीजेज आप देखिए ओवरऑल गाड़ी पर, साइड प्रोफाइल में भी अगर आप इसकी क्रीजेज देखेंगे तो अल्टीमेट है। तो यही इस गाड़ी की एक्चुअली मैंने एक आइडेंटिटी है। शोल्डर लाइन्स अगर आप देख रहे हैं तो हर चीज़ आपको यहाँ पर बिल्कुल परफेक्ट दिखेगी। डिटेलिंग आप देखिए, कोई पैनल आपको फालतू का गैप जो है वो यहाँ पर नहीं दिखेगा। कैबिन में भी ऐसा नहीं कि सिर्फ इंटीरियर exterior में, आप कहीं भी देख लीजिए, हर जगह आपको जो है वो बिल्कुल प्रॉपर फिट एंड फिनिश जो है ना वो बिल्कुल अल्टीमेट दिखाई देती है। अब आप देखिए कि बारह लाख साठ हज़ार रुपये अगर आपने एक्स शोरूम में दिए तो उसके हिसाब से ये गाड़ी आपके लिए कितनी वर्थ है। मैं तो कहूँगा कि इस प्राइस टैग के साथ इतनी प्रीमियम क्लास और इतना सुपीरियर अगर आपको गाड़ी मिल रही है ना तो अल्टीमेट है। फॉक्सवैगन की आपको गाड़ियाँ कैसी लगती हैं, आपके पास अगर फॉक्सवैगन की पुरानी कोई गाड़ी है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा वो भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। बहुत जल्द मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।